गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैंने पिछली वीडियो में आपको सालिम अली के द्वारा लिखा हुआ साँवले सपनों की याद पाठ का सारांश करवाया था। आज मैं उस पाठ के अभ्यास वाले प्रश्न करवा रही हूँ। क्वेश्चन नंबर एक, किस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया और पक्षी प्रेमी बना दिया? बचपन में सालिम अली अपनी एयरगन से खेला करते थे। एक दिन उनकी एयरगन से एक गोली निकल गई और वह सामने बैठी नीले कंठ वाली गोरैया को जा लगी, जिससे वह गोरैया घायल होकर गिर पड़ी। इस घायल गोरैया की दयनीय दशा देखकर सालिम अली को बहुत दुख हुआ। उन्होंने एयरगन न चलाने का फैसला किया और पक्षियों की सेवा करने का निश्चय किया। इस प्रकार एक घायल गोरैया ने उनके जीवन की दिशा को बदलकर पक्षी प्रेमी बना दिया। क्वेश्चन नंबर दो, सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने पर्यावरण से संबंधित किन संभावित खतरों का चित्र खींचा होगा कि जिससे उनकी आँखें नम हो गई? सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री को बताया होगा कि यदि हम साइलेंट वैली जो केरल में है उसको रेगिस्तानी हवा के झोंकों से नहीं बचाएँगे तो वहाँ का जीवन समस्त पर्यावरण दूषित हो जाएगा, पेड़ पौधे सूख जाएँगे, वर्षा नहीं होगी, हरियाली नष्ट हो जाएगी, पक्षियों का चहचहाना सुनाई नहीं देगा, पक्षी किसी दूसरे स्थान पर चले जाएँगे और उनकी हानि भी होगी। इस प्रकार से वह सुंदर वैली उजाड़ हो जाएगी। यह सुनकर प्रधानमंत्री की आँखें नम हो गई। लॉरेंस की पत्नी, क्वेश्चन नंबर तीन, लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरी छत पर बैठने वाली गोरैया उनके बारे में ढेर सी बातें जानती है? लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा इसलिए कहा होगा क्योंकि लॉरेंस को प्रकृति से गहरा लगाव था। वे एक अच्छे बर्ड वाचर थे। वे पक्षियों के कलरव से यानी कि उनकी चहचहाना की प्रेरणा लेकर प्राप्त कर कविताएँ लिखते थे। उनकी प्रकृति संबंधी कविताएँ विशेष प्रसिद्ध हैं। वे अपनी छत पर बैठी हुई गोरैया को अक्सर देखा करते थे। इसी कारण उनकी पत्नी ने यह कहा कि मेरी छत पर बैठने वाली गोरैया मुझसे ज़्यादा उनके बारे में जानती है। क्वेश्चन नंबर चार, आशय स्पष्ट कीजिए। वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक, नैसर्गिक कहते हैं स्वाभाविक जिंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। यहाँ लेखक को लगता है जिस प्रकार सुप्रसिद्ध उपन्यासकार एवं कवि डी एच लॉरेंस प्रकृति से गहरा लगाव रखते थे और मानते थे कि मानव जाति एक उखड़े हुए महान वृक्ष की भांति है जिसकी जड़ें हवा में फैली हुई हैं, इसलिए हमारा प्रकृति की ओर लौटकर जाना जरूरी है। इसी प्रकार सालिम अली भी प्रकृति से बहुत लगाव रखते थे। वे प्रकृति की दुनिया में अथाह सागर बनकर उभरे थे।
दूसरा पार्ट है इसका ख। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा? लेखक का कथन है, जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो उस मरे हुए व्यक्ति को यदि कोई अन्य व्यक्ति अपने शरीर की गर्मी और दिल की धड़कन देना चाहे तो तब भी वह जीवित नहीं हो सकेगा। कोई भी व्यक्ति अपनी साँसें देकर किसी मरे हुए व्यक्ति को जीवित नहीं कर सकता। जो पक्षी मर जाता है, उसे फिर से जीवित नहीं किया जा सकता है। वह फिर से अपना कलरव नहीं कर सकता। इसका पार्ट ग। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने के बजाय अथाह सागर बनकर उभरे। लेखक का मानना है कि उन्हें प्रकृति, सालिम अली को प्रकृति से बहुत प्रेम था। उन्होंने प्रकृति का बहुत सूक्ष्मता से निरीक्षण किया। वे दूरबीन से प्रकृति की प्रत्येक हृदय का आनंद लेते थे। एकांत के क्षणों में वे प्रकृति को अपनी दूरबीन रहित आँखों से भी निहारते थे। इसी प्रकृति प्रेमी ने उन्हें पक्षियों का प्रेमी बना दिया। जैसे सागर बहुत गहरा होता है, उसी प्रकार सालिम अली का प्रकृति प्रेम भी बहुत गहरा था। क्वेश्चन नंबर पाँच, इस पाठ में लेखक ने सालिम अली के व्यक्तित्व का जो चित्र खींचा है, उसे अपने शब्दों में लिखिए। सबसे पहले उनकी जो भाषा थी वो बहुत सरल थी। बोलचाल की सरल भाषा का प्रयोग करके करते थे। आज सालिम अली नहीं है, चौधरी साहब भी नहीं है, बच्चा कौन है? अब सौंधी माटी पर उगी फसलों के बीच नए भारत की नींव रख सकेगा। दूसरा, उनके शब्दों का चयन बहुत अच्छा था। इस पाठ में लेखक ने तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज आदि शब्दों का खुलकर प्रयोग किया है। सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सपनों का एक हुजूम मौत मौत की खामोश वादियों की तरफ़ बढ़ रहा है। क्वेश्चन नंबर छः, इस पाठ में लेखक ने सालिम अली के व्यक्तित्व का जो चित्र खींचा है उसे अपने शब्दों में लिखिए। इस पाठ में लेखक ने सालिम अली को एक सुप्रसिद्ध कवि, सॉरी, पक्षी वैज्ञानिक तथा समर्पित बर्ड वाचर कहा है। बचपन में उनकी एयरगन से एक गोरैया घायल हो गई थी, जिसका दर्द देखकर उन्होंने जीवन भर उनको पक्षी का, पक्षियों का प्रेमी बना दिया। उसके बाद वे जीवन भर दूरबीन लेकर विभिन्न प्रजातियों के पक्षियों की खोज करते रहे। एक गोरैया का गिरना शीर्षक पुस्तक में पक्षियों से संबंधित उन्होंने अपने अनुभवों को लिखा। इसलिए उन्होंने तत्कालीन प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को केरल की साइलेंट वैली को हवा के झोंकों से बचाने का अनुरोध किया। वे निरंतर बहुत लंबी लंबी यात्राएँ करके पक्षियों की खोज करते थे। उनकी आँखों पर सदा दूरबीन रहती थी, जो मृत्यु के बाद उतरी और उनकी मृत्यु कैंसर से हुई थी। क्वेश्चन नंबर सात, साँवले सपनों की याद शीर्षक की सार्थकता पर टिप्पणी कीजिए। साँवले सपनों की याद पाठ में लेखक ने सुप्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक सालिम अली की मृत्यु का पर अपने विचार व्यक्त किए। लेखक को लगता था कि सालिम अली की यायावरी यायावरी मतलब घुमक्कड़ी से परिचित लोग अभी भी यही सोच रहे हैं कि वे पक्षियों के सुराग में निकले हैं, यानी कि खोज में। अगले उनके गले में दूरबीन लटकाए अपने खोजपूर्ण तरीकों के साथ लौट आएँगे। लेखक की आँखें भी नम हैं। वह सोचता है, सालिम अली तुम लौटोगे ना? लेखक का यह सौपन तब भंग हो जाता है जब देखता है कि सालिम अली उस हुजूम में सबसे आगे हैं जो मौत की खामोश वादियों की ओर अग्रसर हो रहा है, जहाँ वह प्रकृति में विलीन हो जाएगा। अब तो केवल उनकी यादें हैं, इसलिए साँवले सपनों की याद जो पाठ है यह एक सार्थक विषय है। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रस्तुत पाठ सालिम अली की पर्यावरण के प्रति चिंता को भी व्यक्त करता है। पर्यावरण को बचाने के लिए आप कैसे योगदान दे सकते हैं? पर्यावरण को बचाने के लिए हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए, गली मोहल्ले को साफ सुथरा रखना चाहिए, कूड़ा एक स्थान पर जमा करना चाहिए, प्लास्टिक की थैलियों का प्रयोग करने पर पूर्ण प्रतिबंध लगाना चाहिए, तालाबों, झीलों तथा नदियों में गहरी नदियों में गंदगी नहीं डालनी चाहिए, पेट्रोलियम पदार्थ जो होते हैं उनका प्रयोग कम करना चाहिए ताकि हमारे वाता हमारा वातावरण शुद्ध हो और पर्यावरण दूषित होने से बच जाए। इन सब कार्यों से आप अपनी प्रकृति पर्यावरण को बचाने में पूर्ण सहयोग दे सकते हैं। बच्चों, ये प्रश्न आपको अपनी नोटबुक पर करने हैं।